मंशा पर सवाल उठाते हैं कि आप कभी भी खेमा बदल लेंगे।
ये तो चुनाव के पहले कहते थे कि अमित शाह जी का फ़ोन आएगा चले जाएंगे, मोदी जी का फ़ोन आएगा चले जाएंगे, लेकिन सबका जो है खारिज हो गया, चुनाव लड़ गए और लड़ करके हम लोग आ गए। असल में सही बात की जानकारी न होना, क्योंकि अब जैसे उस मीटिंग में पल्लवी पटेल जी भी नहीं थी, क्योंकि वो अपना दल के नेता हैं, वो प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के नेता हैं, तो जब सर्वदलीय बैठक होगी तो सबको बुलाया जाएगा।
विधायकों ने आज शपथ भी ली, इसके साथ में विधानसभा अध्यक्ष का नामांकन हुआ और इस बीच में समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव भी पहुंचे और उनके सहयोगी दल के साथी ओम प्रकाश राजभर भी आज मौजूद थे हमारे साथ, आज तक पर हैं। राजभर जी, आज आपने शपथ भी लिया है, अखिलेश जी भी आए, शपथ लिया है। इस बार के विधानसभा की शक्ल थोड़ी अलग दिख रही है, एक तरफ सीएम योगी, सामने अखिलेश यादव, क्या होने वाला है पांच साल?
विपक्ष की भूमिका निभाने के लिए इसमें विपक्ष मजबूत है, 125 एमएलए हैं। सरकार जिन मुद्दों को लेकर के बनी है उन मुद्दों पे सरकार काम करे। सरकार अगर इधर उधर करती है तो फिर हम लोग रास्ता सही बताने का काम करेंगे कि आपने ये कहा है, ऐसे ऐसे करिए, जो आपने जनता के बीच में कहा है। विपक्ष का यही काम है ना कि सत्ता पक्ष को सही रास्ता, अगर रास्ता भटके तो उसको सही रास्ता बताने का काम करे।
सहयोगी दल के साथ में आप तो लगातार खड़े हैं, लेकिन उसी दल के प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के नेता शिवपाल यादव को ना तो बुलाया गया पार्टी की विधायक मंडल दल की बैठक में, और आपकी जो ऑल पार्टी मीटिंग होनी थी वो भी अब नहीं हो रही है। क्या शिवपाल यादव को लेकर के संजीदा नहीं है नेतृत्व आपके यहाँ?
ऐसा कुछ नहीं है और सर्वदलीय बैठक होनी है। आज होनी थी तो आज शपथ ग्रहण था तो उसको कैंसिल कर दिया गया। जिस दिन होगा सबको बुलाया जाएगा और ऐसी कोई बात नहीं है।
लेकिन वो तो नाराज चल रहे हैं, वो तो कह रहे हैं मुझे न्योता ही नहीं दिया।
अब असल में सही बात की जानकारी न होना, क्योंकि अब जैसे उस मीटिंग में पल्लवी पटेल जी भी नहीं थी, क्योंकि वो अपना दल के नेता हैं, वो प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के नेता हैं, तो जब सर्वदलीय बैठक होगी तो सबको बुलाया जाएगा।
एक सवाल और आ रहा है, कुशीनगर की घटना पर क्या कहेंगे? बीजेपी के एक मुस्लिम आप समर्थक को इसलिए पीट पीट कर मार दिया गया क्योंकि उसने बीजेपी को वोट देने का काम किया था, आप इसको कैसे देख रहे हैं?
देखिए, हम पहले तो उस घंटा घटना की निंदा करते हैं। चुनाव में कौन किसको वोट दिया, कौन किसको नहीं दिया, चुनाव खत्म होने के बाद वो बात वहीं ख़त्म हो जाती है। अब सरकार बन गई, सरकार काम अच्छा करे, उस काम को करने के लिए आ, लोगों को सोच बना के काम करना चाहिए। लेकिन जिस तरह की वो घटना हुई उस घटना की हम निंदा करते हैं, ऐसी घटना नहीं होनी चाहिए।
आपको लगता है कि आप अल्पसंख्यक समाज से आना एक कारण था या इसको कोई राजनीतिक साजिश के तौर पे भी आप देखते हैं?
नहीं, देखिए, इस तरह की घटनाएं नहीं होनी चाहिए, चाहे वो अल्पसंख्यक हो चाहे बहुसंख्यक हो।
और इस तरह की घटनाएं नहीं होनी चाहिए और सबको मिलजुल करके आगे बढ़ना चाहिए। चुनाव में कौन किसको वोट दिया कौन नहीं दिया, वोटिंग के बाद वो चीज़ें भूल जानी चाहिए लोगों को।
आपको उम्मीद है सरकार इस पर कड़ी कार्रवाई की करेगी? हालांकि योगी जी ने ट्वीट करके बोला है इस बात को कि कड़ाई से लिया जाए।
सरकार कड़ाई से काम करे तो फिर क्या दिक्कत है। सरकार को कानून के दायरे में काम करना चाहिए, जो भी दोषी है उसको उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए।
विधानसभा अध्यक्ष के चुनाव के लिए आपकी तरफ से भी समर्थन दिया गया है, आपकी मतलब अखिलेश यादव ने समर्थन दिया है, तो आपको लग रहा है कि अब एक निष्पक्ष तौर पर आप उम्मीद कर रहे हैं कार्रवाई होगी?
देखिए, सत्ता पक्ष का अध्यक्ष चुना जाता है, ये परंपरा है। तो बहुमत में सत्ता सरकार है ये है, तो उसमें विपक्ष का क्या रोल है? तो समर्थन हम लोगों का है।
आखिरी सवाल है, ओपी राजभर को अब हम आने वाले पाँच साल में किस तरीके से देखने वाले हैं? पहले आप बाहर से लगातार सवाल उठाते रहे, अब तो आप सदन में भी हैं, प्राथमिकताएं क्या होंगी आपकी?
हमारी पहली प्राथमिकता है कि गरीबों का इलाज फ्री में। प्रदेश में जब इस देश में उद्योगपतियों का कर्जा माफ़ हो सकता है तो प्रदेश में गरीबों का बिजली का बिल क्यों नहीं माफ़ हो सकता है? एक समान अनिवार्य फ्री शिक्षा दुनिया के तमाम देशों में है, तो फिर उत्तर प्रदेश में एक समान अनिवार्य फ्री शिक्षा क्यों नहीं हो रही है? प्रदेश में तमाम कई प्रदेशों में पुरानी पेंशन बहाल हो गई, तो फिर उत्तर प्रदेश में पुरानी पेंशन बहाल क्यों ना हो? हम प्रदेश में जो आवारा पशु से किसान परेशान है उससे कैसे निजात मिले, इसके लिए हमारा संघर्ष जारी रहेगा। सड़कों पर जो दुर्घटनाएं हो रही हैं आवारा पशु से, उससे भी निजात कैसे मिले, उसको लेके हम लोग लड़ते रहेंगे। प्रदेश में अमन चैन भाईचारा हो, लोग मिलजुल के रहें, इसके लिए हम लोग बराबर संघर्ष कर रहे हैं।
आखिरी सवाल ले रहा हूं, अखिलेश यादव अब चूंकि सदन में नेता प्रतिपक्ष है, कुछ बदलाव आप देख रहे हैं राजनीति के तौर पर, सदन के तौर पर सरकार को घेरने की कवायद में आप भी खुद होंगे उनके साथ?
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ तो जो उन्होंने फैसला लिया कि लोकसभा से इस्तीफा दिया और उत्तर प्रदेश में विपक्ष की भूमिका में बैठने का जो निर्णय लिया, ये एक ऐतिहासिक निर्णय है और ये सरकार के ऊपर एक दबाव की राजनीति और जनता के बीच में बने रहने का एक ये मौका है और जनता की समस्याओं को लेकर लड़ने झगड़ने का एक मौका है। कहीं कोई बात हो तो नेता जब रहेगा धरती पर तभी ना वहाँ जाएगा।
और लोगों को क्या कहेंगे जो आपकी मंशा पर सवाल उठाते हैं कि आप कभी भी खेमा बदल लेंगे?
ये तो चुनाव के पहले कहते थे कि अमित शाह जी का फोन आएगा चले जाएंगे, मोदी जी का फोन आएगा चले जाएंगे, लेकिन सबका जो है खारिज हो गया। चुनाव लड़ गए और लड़ करके हम लोग आ गए।
साफ तौर पर ओपी राजभर सीधे तौर पर सरकार को घेरने की कवायद में अखिलेश यादव के साथ खड़े होने की बात कर रहे हैं। कुशीनगर घटना की निंदा की और साथ ही साथ आने वाले समय में तमाम मुद्दों को लेकर के सरकार से सवाल करने की तैयारी में है।